हैं आपके अपने YouTube channel college update by Ajit Buxar के साथ। सभी छात्रों को पता है कि वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय आरा का जो भी जानकारी होता है इस चैनल के माध्यम से प्रकाशित किया जाता है। जो भी छात्र इस चैनल पर अभी तक नए हैं तो आप सभी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए आज बात करते हैं 19 से 22 सत्र के छात्रों का। यहाँ से एक या दो दिन पहले एक वीडियो बना था कि आप सबका जो भी कार्य है स्थगित था, उसका कार्य अब सुचारू रूप से चालू कर दिया गया है, जिसमें दो कॉलेज का रजिस्ट्रेशन नंबर जारी कर दिया गया है। तो आप सभी को बता दें कि जिनका भी रजिस्ट्रेशन नंबर अभी तक नहीं आया है तो आप अपने कॉलेज के साइट पर चेक करते रहेगा, ताकि आपका भी रजिस्ट्रेशन नंबर आपके कॉलेज के साइट पर ही आने वाला है। यदि हमारे पास पीडीएफ आता है तो आप सबको वीडियो के माध्यम से जरूर प्रकाशित कर दिया जाएगा। तो सबसे पहले बता दें कि आप सभी लोग वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, लाइक करके अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर कीजिएगा, क्योंकि ये बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है बहुत दिनों के बाद 19 से 22 सत्र के छात्रों का, जिनका कब से कार्य पेंडिंग में था, एडमिशन लेकर कुछ भी कार्य अभी तक नहीं हुआ था, तो उन लोगों का रजिस्ट्रेशन नंबर जारी कर दिया गया है। तो बता दें कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। यहाँ पे देख रहे हैं कि सबसे पहले लेकर चलते हैं वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय आरा से एक मान्यता प्राप्त कॉलेज है जो जीबी कॉलेज रामगढ़ में है। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि जीबी कॉलेज रामगढ़ यहाँ पे गूगल पे सर्च किए हैं। गूगल पे सर्च करने के बाद आप यहाँ पे देख रहे हैं कि इसका ऑफिशियल जो साइट है, यहाँ पे वेबसाइट लिख रहा है, इस वेबसाइट पर क्लिक करेंगे। आप सभी लोग देख लीजिए कि किन किन लोगों का रजिस्ट्रेशन नंबर आ चुका है और कैसे चेक करना है। तो इसका ऑफिशियल साइट जो है वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय का जीबी कॉलेज जो मान्यता प्राप्त है वीर कुंवर सिंह से। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं कि जो भी सत्र का एडमिशन रिजल्ट होता है तो आप अपने इस साइट पर अपलोड कर देते हैं। इसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको ड्रैग करके नीचे आते हैं, आप देखते हैं यहाँ पे कि आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, तो आप सभी को यहाँ पे क्लिक here दिखाई दे रहा है, click here for registration details, registration 19 से 22। तो बता दें कि 19 से 22 का रजिस्ट्रेशन नंबर आ चुका है। अब आपको कैसे देखना है, इस पर सिंपल सा क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप सभी से विनती है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। आप देखकर अपने दोस्तों के पास शेयर करेंगे तो उन लोगों को भी पता चल जाएगा। अब आपको क्या करना है कि जो भी आपका सब्जेक्ट है यानी ऑनर्स है, सिर्फ आपको उसी पर क्लिक करना है। यदि आपके पास बोटनी ऑनर्स है, यहाँ पे देख रहे हैं कि बोटनी ऑनर्स है, तो बोटनी पर ही आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इसको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद उस पीडीएफ को ओपन करना है। तो चलिए पीडीएफ को हम ओपन करते हैं। तो जैसे ही आपके पास डाउनलोड होगा तो आपके सामने कुछ ऐसा ही इंटरफेस न्यू ओपन होगा। तो ये पीडीएफ फॉर्मेट में नहीं है, एक्सेल फॉर्मेट में है। तो आप यदि मोबाइल में नहीं खुलता है तो एक्सेल फॉर्मेट डाउनलोड कर लीजिएगा। जैसे प्ले स्टोर में जाइएगा, ये एक्सेल है, डाउनलोड कर लीजिएगा। यदि आपके पास एक्सेल नहीं है तो ये डब्ल्यू पी एस ऑफिस होना अति आवश्यक है। तो चलिए डब्ल्यू पी एस जो ऑफिस है इस पर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ नया इंटरफेस होगा, जो आपके सामने आपका रजिस्ट्रेशन नंबर उपस्थित होगा।
तो चलिए इसका हम देख लेते हैं कि आपका रजिस्ट्रेशन नंबर कैसा है। और सबसे पहले ज़रूरी बात है कि आपका जो यू आर एन नंबर होता है, यू आर एन नंबर यानी लॉगिन आईडी, जो यूजर आईडी और पासवर्ड होता है, आप यहाँ से देख सकते हैं। चलिए अब आपको दिखाते हैं नीचे यहाँ पे। अब देखिए आपके सामने स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है कि यहाँ पे आपका मेरिट और ओपन और डिग्री में आपका बीएससी, यहाँ पे बोटनी ऑनर्स दिख रहा है, यहाँ पे बोटनी सब्जेक्ट है और आपके सामने सब्सिडरी जो सब्जेक्ट है वो भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इसके बाद आपका कंपलसरी जो 100 नंबर का हिंदी होता है ये भी आपके सामने दिखाई दे रहा है। इसके बाद आप यहाँ पे देख रहे हैं कि जो रजिस्ट्रेशन नंबर होता है, लॉगिन आईडी आपके सामने स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। इसके बाद सबसे ज़रूरी अहम बात, जो आपका Exam Form जब भराएगा तो रजिस्ट्रेशन नंबर का अति आवश्यक ज़रूरत पड़ेगा। तो अब आपके सामने स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है रजिस्ट्रेशन नंबर, जो आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है रजिस्ट्रेशन नंबर। तो आप यहाँ से रजिस्ट्रेशन नंबर एक कॉपी पर नोट कर लीजिएगा और नोट करके रख लीजिएगा। अपना नाम भी ले लीजिएगा, नाम के बाद जनरल जो भी आपका जेंडर है और डेट ऑफ बर्थ, इसके बाद father's name, mother's name, category और अनरिजर्व और आपका सत्र का जो 12 का रोल कोड और रोल नंबर है जो आपके सामने स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। तो आई होप इस वीडियो को समझ लिए होंगे। एक और कॉलेज का आया है जो उसको आप समझ लीजिए, चलिए उसका भी बताते हैं। तो आप देख रहे हैं कि फिर हम गूगल पे आ चुके हैं। अब यहाँ पे लिखेंगे हम श्री शंकर कॉलेज, जिसका इसका भी पीडीएफ आ चुका है, श्री शंकर कॉलेज। आप अपने कॉलेज की साइट पर जाइएगा, आपको वहाँ से भी यदि रजिस्ट्रेशन नंबर अपलोड हो गया है तो आप वहाँ से भी देख सकते हैं। और जैसे ही आएगा हम लोग वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बताएंगे कि इस, इस कॉलेज का पीडीएफ आ चुका है। तो अब आपको क्या करना है कि श्री शंकर कॉलेज के ऑफिशियल साइट पर जाना है। तो आप देख रहे हैं कि श्री शंकर कॉलेज का ऑफिशियल साइट पे आ चुके हैं और यहाँ पर भी देख रहे हैं कि 19 से 22 का रजिस्ट्रेशन नंबर अपलोड कर दिया गया है। इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब आपको क्या करना है कि सिंपल सा जो भी आपका ऑनर्स है उस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे हिस्ट्री ऑनर्स है तो हिस्ट्री पे क्लिक कर दिए। क्लिक करने के बाद आपको सिंपल सा उसी प्रकार डाउनलोड कर लेना है। यदि पीडीएफ को देखने में दिक्कत हो रहा है तो आप प्ले स्टोर से एक सेल एस एस जो आप यहाँ पे स्क्रीन पर देख रहे हैं इसको आप डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करके आप पीडीएफ को जरूर देखिएगा। अब आपको इस पर क्लिक करना है। तो आप देख रहे हैं कि श्री शंकर कॉलेज जो सासाराम में उपस्थित है, यहाँ पर डिग्री और आपका ऑनर्स सब्सिडरी वैसे ही जैसे बताए थे वैसे ही दिखा रहा है। आपका यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपके सामने स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, रजिस्ट्रेशन नंबर आप नोट कर लीजिएगा इस कॉलेज का भी। और देख रहे हैं रजिस्ट्रेशन नंबर नीचे से दिखाई दे रहा है। अब आपका नाम, फादर्स नेम यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे फादर्स नेम भी है, मदर्स नेम भी है और कैटेगरी और अनरिजर्व आपका बारह का रोल नंबर। तो आप सब मिला लीजिएगा, मिलान करके जैसा आपका दिक्कत हो कमेंट सेशन में ज़रूर पूछिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा।